जय जगन्नाथ फ्रेंड्स, एक दिन पहले रात को बारह बज के पंद्रह मिनट पे मुझे ये rasmalai cake का ऑर्डर आया था। साथ में मैंने थ्री short ग्लासेस बनाए थे, तो चलिए देखते हैं। rashmalai मैं शॉप से ख़रीद के लाई थी और ये जो उसका जूस है इसको निकाल ली और इसके अंदर मैंने थोड़ा सा इलायची कूट के डाल दिया था। क्रीम को जब मैं बीट कर रही थी उस टाइम उसको थोड़ा सा ओवर बीट कर दी थी और फिर इसके अंदर ये जूस को डाल के मिक्स कर ली। अब थोड़ा सा पिस्ता, काजू, आलमंड इसको ड्राई रोस्ट करके थोड़ा सा दरदरा कूट के रख दी। अभी केक बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा क्रीम लगा के फिर ये स्पंज के एक लेयर को रखी। फिर उसी जो सिरप हमारा बचा हुआ था उसी सिरप से इसको सोक कर दी। फिर इसके ऊपर rashmalai वाला क्रीम डाल दिया, फिर ड्राई फ्रूट्स डाल दिया और फिर दूसरा लेयर मैंने रख दिया। ये एक मिनी केक था, इसलिए हर लेयर में मैंने rashmalai नहीं दिया था। एक लेयर में मैं rashmalai ऐसे दी थी और दूसरे लेयर में ड्राई फ्रूट्स दे दी थी। थर्ड लेयर को सोक करने के बाद साइड में जो क्रीम लगा हुआ है इसको थोड़ा सा मैं बराबर ऐसे कर दूंगी, इससे सारे जो क्रम्स है इसके साथ चिपक जाएंगे। अब इसके बाद मैं पूरे केक को क्रीम से कवर कर दूंगी, फिर पूरे केक को फिनिशिंग कर दूंगी। वुमेंस डे पे मैंने जो मिनी केक्स बनाए थे मेरे एक customer लेके गए थे और खाने के बाद उनको बहुत टेस्टी लगा और मुझे ये केक का ऑर्डर दिया था। और अब मैं इसके ऊपर थोड़ा ऐसे येलो कलर लगा दूंगी और जो केक का कॉम है उससे साइड को ऐसे मार्क कर दूंगी। जो एक्स्ट्रा क्रीम ऊपर जाएगा उसको हटा के फिनिशिंग कर लूँगी। एजेस को फिनिशिंग देने के लिए एक पेपर में मैं इसे थोड़ा सा कर दूंगी, हल्का हल्का सा आपको इसे करना है। अब इसके बाद येलो कलर से दो फूल बना लूँगी और पूरे केक के ऊपर मैं ड्राई फ्रूट्स को दरदरा चॉप करके डाल दूंगी। लास्ट में मैंने एक चॉकलेट स्ट्रिप के ऊपर उनके हस्बैंड का नाम विशाल था, विशाल लिख के गोल्डन से उसको पेंट करके साइड में लगा दी थी। इससे पहले मैंने एक चार किलो का केक बनाया था जिसमें से मुझे थोड़े से स्पंज बच गए थे, तो आज मैं आपको दिखाऊंगी उससे मैं कैसे ग्लासेस बना के इसको सेल किया। Rasmalai cake के लिए जब मैंने क्रीम बनाया थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना दिया ताकि सेम फ्लेवर का अगर दोनों चीज़ बनाऊं तो मुझे अलग से मेहनत ना होगा नहीं। ये देखिए केक एकदम कंप्लीट हो गया। इसके ऊपर नेम स्टिक लगा के मैंने रख दिया था और फिर ये 421 ग्राम का हुआ था। customer को मैंने फ़ोटो भी भेज दिया था। अब चलिए ग्लास बनाते हैं। मेरे पास जो स्पंज बचे हुए थे उसका पहले मैंने क्रम्स बना के इसके अंदर डाल दिया, सोक कर लिया। फिर इसके ऊपर क्रीम से ऐसे स्प्रेड करके फिर से और एक लेयर दे दिया। फिर इसको भी सोक करके इसके ऊपर ऐसे स्टार नोजल से मैंने डिज़ाइन कर दिया।
और सबसे लास्ट में इसके ऊपर थोड़ा काजू, पिस्ता और आलमंड को दरदरा कूट के इसके ऊपर डाल दिया। अब इसके ऊपर मैंने एल्युमिनियम फॉयल डाल के इसको कवर कर दिया था। फिर इसको सेट होने के लिए रात भर फ्रीज में मैंने रख दिया था। सुबह 8:45 में मैंने ग्रुप में मैसेज छोड़ दिया था फ़ोटोज़ के साथ और ट्वेंटी फाइव रुपीज़ एक ग्लास का था। तो तुरंत 9:45 में मेरे ये दो नन्हे नन्हे कस्टमर्स आके सारे तीनों के तीनों उठा के लेके गए थे और दिन को 12 बजे ये केक चला गया था। अगर आप भी सूरत सिटी में रहते हैं और मेरे यहाँ से केक के साथ साथ फूड ऑर्डर करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन के ऊपर नंबर है, कर सकते हैं। यहाँ पे खीर मिल जाएगा, दो तरह के गुड़ और चीनी से आपको छेना पोड़ो मिल जाएगा, मंडा पीठा मिल जाएगा, काकरा पीठा मिल जाएगा, चाउमीन, पास्ता, नूडल्स, दही बड़ा, दही बड़ा आलू दम, चाट, ये सब कुछ मिल जाएगा।